Welcome to the channel the Murmu couple. तो जैसा कि पिछले वीडियो में आपको पता चला कि हम आए हैं जयपुर, तो एक दिन हमने टाइम निकाल के थोड़ा सा शॉपिंग करने का सोचा और आज हम जा रहे हैं bapu bazar. तो bapu bazar एक्चुअली जयपुर का बहुत ही फेमस मार्केट है, जैसे कि जौहरी बाज़ार। तो जस्ट जौहरी बाज़ार के नेक्स्ट लेन से शुरू होता है कि bapu bazar. तो फिर हम bapu bazar आज शॉपिंग करने के लिए आए हैं और इस टाइप का यहाँ पे शॉप्स है, आप देख रहे होंगे जो छोटे-छोटे वहाँ पे शॉप्स का नाम दिया हुआ है। और नीचे में इसका बहुत अच्छा खासा लंबा सा लेन है जहाँ पे आपको बहुत सारे शॉप्स मिल जाएंगे। तो जैसा कि जयपुर पिंक सिटी है तो यहाँ के बिल्डिंग्स आपको पिंक पिंक की ऑरेंजिश थोड़ा नज़र आएगा ही। तो चलिए आज का ये आ, BAPU Bazar market tour video start करते हैं। तो मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ तो यहाँ से शुरू होता है bapu bazar. तो जैसा मैं फ़र्स्ट बार आई हूँ तो मैंने कोशिश किया है कि मैं मार्केट के स्टार्टिंग पे ही उतर जाऊँ। और यहाँ पे पार्किंग वगैरह भी बहुत रेयर मिलता है, तो अगर आप गाड़ी से भी अगर आ रहे हो तो कोशिश करें कि मार्केट वगैरह आप यहाँ के लोकल व्हीकल पे ही आएँ, जैसे कि रिक्शा, फिर टोटो या फिर ऑटो से। तो ऐसा कुछ मार्केट शुरू होता है, आप देख रहे होंगे। और bapu bazar फेमस है कपड़ों के लिए, यहाँ पे साड़ी, सूट, लहंगा, बांधनी प्रिंट वाले साड़ी और यहाँ पे ज्वेलरीज भी मिल जाएंगे। ज्वेलरी के लिए मैं सजेस्ट करूँगी आपको जौहरी बाज़ार। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ और जयपुर का बहुत कुछ कुछ फेमस है, तो मैं अपने माइंड में कुछ सेट करके आई हूँ कि मुझे क्या-क्या देखना है और अगर मुझे अफोर्डेबल रेट में सारा मिलेगा तो मैं वो ज़रूर परचेस करूँगी। तो चलिए मार्केट टूर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं छोटी बच्चियों के लिए वो लहंगा देख रही थी जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्टिंग था अकॉर्डिंग टू द एज. तो bapu bazar में ये एक शॉप है श्रीनाथ हैंडलूम हाउस, जो कि शॉप नंबर 53 है। तो यहाँ से हम गुज़र रहे थे और यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ के ड्रेसेस मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, तो मैं यहाँ पे अंदर जाके देखने लगी। एंड ट्रस्ट मी यहाँ के ड्रेसेस इतने ज़्यादा अच्छे थे, मतलब प्योर कॉटन के हैं ये और कलर्स भी इसके सारे इतने न्यूट्रल थे। तो यहाँ पे मैं ड्रेसेस वगैरह देख रही हूँ, इनके पास शॉर्ट ड्रेसेस है, इनके पास लॉन्ग ड्रेसेस है और बहुत टाइप्स के इनके पास कपड़े हैं, जैसे कि कुर्ती वगैरह है, फिर प्लाजो है, पैंट्स है, मतलब आपको जो चाहिए ना आपको यहाँ पे मिलेगा। मतलब ये इस टाइप का शॉप था और इतने अच्छे अच्छे पीसेस थे ना कि मतलब लिटरली मैं कंफ्यूज हो जा रही थी कि मैं कौन सा ख़रीदूँ। आप देख रहे होंगे वीडियो में।
मतलब मैं हर कपड़े को टच करके देख रही हूँ कि इसको ख़रीदूँ या इसको ख़रीदूँ, क्योंकि मुझे सारे पसंद आ रहे थे। और प्राइस की बात करूँ तो प्राइस भी इनका अच्छा खासा रीज़नेबल प्राइस था, मतलब बहुत ज़्यादा हाई प्राइस नहीं था कि आप थोड़ा सा डाउट करोगे। प्राइस इसके बहुत अच्छे थे, तो इसी इसी वजह से मैं पूरा नाप नाप के देख रही थी कौन सा मुझ पे अच्छा लग रहा है, कौन सा अच्छा नहीं लग रहा है। और कलेक्शंस इनके बहुत ज़्यादा अच्छे थे, जैसा कि आप ये ब्लैक और रेड वाला देख रहे हैं, ये स्लीवलेस है, ये स्ट्राइप वाला एक लॉन्ग ड्रेस है जिसको आप ऐसे जैकेट के साथ पहन सकते हैं। और फिर प्लाजो है इनके पास, कुर्ती है। फिर इनके पास एक नया चीज़ मुझे मिला जो आप आगे वीडियो में देख पाएंगे। तो यहाँ मैं वही मैं शॉर्ट ड्रेसेस और लॉन्ग ड्रेस में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही थी कौन सा ख़रीदूँ, तो मैं प्रिंट्स वगैरह देख रही थी। और ये ग्रीन वाला जो आप देख रहे हैं ये मैंने एक्चुअली में परचेज़ किया है, ये ग्रीन कलर का है, ये लॉन्ग ड्रेस है। और साइज़ की भी ना वो एकदम परफेक्ट साइज़ देते हैं। मतलब मैं वापस दिल्ली आके इन सबको पहन के देखा, साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। मतलब वो भैया को इतना आदत हो गया है, मतलब एकदम परफेक्ट साइज़ निकाला और वो मुझे हो भी गया। तो यहाँ पे मैं देख रही थी कौन सा अच्छा है। और कलेक्शन इनके पास बहुत अच्छा है। अगर आप bapu bazar जाएंगे तो shop number 53 Srinath handloom house आप एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। और यहाँ पे ना ये ब्लू कलर का शर्ट काइंड ऑफ एक टॉप है जिसके साथ आपको नीचे इस टाइप का वाइट कलर का पैंट पहनना होगा, जो कि बहुत ही स्मार्ट लुक आ रहा था। तो इस टाइप का कलेक्शन है इनके पास। और ये ब्लू इंडिगो में प्लाजोज़ हैं इनके पास, जो कि बहुत फ्लेयर वाला प्लाजो है। और प्राइस इनका ऐसे 800 900 से शुरू होता है, तो अकॉर्डिंग टू द डिज़ाइन वगैरह है। और अच्छे अच्छे कलेक्शंस हैं इनके पास। तो यहाँ पे मैं कॉटन के कफ्तान देख रही थी जो कि हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग में है और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और ये कुछ 800 850 ऐसे प्राइस होगा इनका। और इसमें डिटेलिंग भी बहुत अच्छा दिया हुआ था, तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और इसके प्रिंट्स वगैरह भी ना बहुत अच्छे थे, लेकिन मुझे ये रेड वाला बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था। वैसे कलर प्रिंट वगैरह डिफरेंट टाइप्स के आपको मिल जाएंगे यहाँ पे।
तो यहाँ पे ना जेंट्स के लिए भी इस टाइप का शॉर्ट कुर्ता मिल जाएगा, लॉन्ग कुर्ता भी मिल जाएगा और शर्ट वगैरह भी मिल जाएगा। तो परव यहाँ पे अपने लिए एक शॉर्ट कुर्ता देख रहा था जो कि बहुत ही अच्छा प्रिंट था इसका। इसमें छोटा छोटा लोटस टाइप का फ्लावर बना हुआ है और कपड़े की बात करूँ तो एकदम कंफर्टेबल इसका मटेरियल है। तो इस दुकान का ये मेरा बेस्ट परचेस था। ये एक्चुअली नाइट सूट का सेट है जो कि फाइव पीस का सेट आता है और सबसे ऊपर का इसका मिलेगा आपको ये एक shirt kind of top wear है। इसके साथ एक है शॉर्ट्स और एक फुल पैंट है ट्राउज़र और साथ में मिलेगा एक मास्क और ये सबको रखने के लिए एक इसी के प्रिंट का एक बैग जो कि आराम से आप इसमें रख के ट्रैवल वगैरह कर सकते हो। तो ये मुझे काफ़ी यूनिक लगा और हाँ, ये मैंने परचेज़ किया है, यही वाला प्रिंट मैंने परचेज़ किया है। तो कपड़ों के अलावा इनके पास फर्निशिंग का भी अच्छा खासा कलेक्शन है जो कि ऊपर वाले फ्लोर में है। यहाँ पे आपको जयपुरी रज़ाइयाँ मिल जाएंगी, ब्लैंकेट मिल जाएंगे, बेडशीट मिल जाएंगे और बेडिंग सेट मिल जाएगा इनका। और यहाँ पे आप अपना सेट भी बनवा सकते हैं, जैसे मिक्स मैच करके या फिर अपने बेडरूम के थीम के अकॉर्डिंग यहाँ आपको प्रिंट्स वगैरह मिल जाएंगे। तो यहाँ भी इनका काफ़ी अफोर्डेबल रेट था, मतलब प्राइसेस मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, तो मैंने भी यहाँ से कुछ कुछ परचेज़ किया है। तो चलिए थोड़ा सा फर्निशिंग का कलेक्शन इनके पास देख लेते हैं। तो हो गया मेरा भी अच्छा खासा शॉपिंग, आप देख रहे होंगे बिल कितने का आया है। और इनका ऑनलाइन भी सप्लाई होता है, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर वगैरह दे दूंगी, आप चाहे तो इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये व्हाट्सएप में भी अपना पूरा कलेक्शन वगैरह दिखाते हैं और ऑनलाइन भी डिलीवर करते हैं, जो कि बेस्ट पार्ट है इस शॉप का।
और ये मैं एक टेबल रनर देख रही थी जो उन्होंने मुझे एज अ गिफ्ट ये टेबल रनर दिया है। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, एकदम रिच लुक देता है और टेबल पे लगने के बाद तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। तो हाँ, ये शॉप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं ट्राई करूँगी, मैं नेक्स्ट टाइम भी जब जयपुर आऊँ तो यहाँ से मैं ज़रूर शॉप करूँगी। तो अब आते हैं ज्वेलरीज़ के तरफ। तो ज़रूरी नहीं है आप ज्वेलरी थोड़े से अच्छे शॉप से ख़रीदें, आप इस टाइप के स्ट्रीट शॉप से भी ख़रीद सकते हैं जहाँ की अच्छा अच्छा यहाँ पे भी कलेक्शन होता है। तो यहाँ पे मैं इयररिंग्स वगैरह देख रही थी एंड ये सारे इयररिंग्स ओनली twenty, thirty, forty rupees के हैं। और ये मैं एक ब्रेसलेट देख रही थी जो कि सिल्वर ऑक्सीडाइज्ड ब्रेसलेट है, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और ये हंड्रेड रुपीज़ ईच था। और ये एक वायर वाला मैं बैंगल देख रही थी जो कि एक ही वायर में मैं बस ऐसे लपेटना होता है और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और ये था हंड्रेड रुपीज़ करके। तो वही मैं देख रही थी कौन सा अच्छा लग रहा है मेरे हाथ में, क्योंकि इनके पास वैरायटी भी बहुत ज़्यादा थी। तो ज्वेलरीज़ आप यहाँ से मिस एकदम मत करिएगा क्योंकि ये हर स्ट्रीट साइड पे था ही। तो यहाँ पे ऑक्सीडाइज्ड इयररिंग्स वगैरह, नेकलेस वगैरह, एंकलेट्स वगैरह काफ़ी था इनके पास। तो यहाँ पे मैं वही ज्वेलरी वगैरह, ब्रेसलेट वगैरह मैं पहन पहन के देख रही थी कौन सा मेरे हाथ में अच्छा लगेगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं कपड़ों की तरफ। तो यहाँ पे मैं बांधनी प्रिंट वाली साड़ी वगैरह देख रही थी जो कि डिफरेंट मटेरियल पे था और डिफरेंट सबके प्राइसेस थे। तो ये था एक कोटा सिल्क का था, बांधनी प्रिंट में था। तो बहुत सारे यहाँ पे मटेरियल हैं, तो आपको जिस टाइप का मटेरियल चाहिए आप उस टाइप का मटेरियल देख सकते हैं यहाँ पे। वैसे वैरायटी तो वो काफ़ी दिखाते हैं, तो डिपेंड करता है आपको किस टाइप का लेना है। तो बांधनी के अलावा यहाँ पे आपको क्रेप का भी साड़ी मिल जाएगा जो कि हल्का ट्रेडिशनल में इसमें डिज़ाइन बना हुआ है। तो ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा था और क्रेप में ये सब साड़ी है। तो इनके प्राइस फिफ्टीन हंड्रेड से शुरू होते हैं अकॉर्डिंग टू द डिज़ाइन और प्रिंट वगैरह।
तो ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा था। और क्रेप की साड़ी मुझे ऐसे भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि क्रेप की साड़ी जो होती है ना वो बिल्कुल ईजी टू हैंडल होती है, मतलब इनको प्रेस करने का भी ज़रूरत नहीं है एंड आप इसको कभी भी पहन के कहीं भी निकल सकते हैं। और ये एक प्रिंट था इनका मरून ग्रीन वाइट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और क्रेप की साड़ियाँ का कलेक्शन इनके पास बहुत ज़्यादा था, तो वही मैं साड़ी वगैरह भी दे, देख के कंफ्यूज हो गई थी कि मैं कौन सी ख़रीदूँ। वैसे तो मैं बांधनी ख़रीदने का सोच रही थी, बट यहाँ पे क्रेप देखने के बाद मुझे क्रेप भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा था। तो ये था मेरा bapu bazar का मार्केट टूर वीडियो। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा और इससे इन्फॉर्मेशन कुछ मिला होगा। तो मेरे इस चैनल को, the murmu couple channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जो कि अगेन जयपुर सीरीज़ से ही होने वाला है। तब तक के लिए bye bye and take care and continue shopping.